उन्होंने नस देखी हमारी और हमें बीमार लिख दिया। रोग हमने पूछा तो वृंदावन से प्यार लिख दिया। कर्जदार रहेंगे उम्र भर हम उस वैद्य के, जिसने दवा में श्री राधे कृष्ण नाम का प्यार लिख दिया। जय श्री कृष्ण। मार्तंड ज्योतिष केंद्र में आपका स्वागत है। मैं हूं श्वेता सिंह। हनुमान जी जब पर्वत लेकर लौटते हैं तो भगवान से कहते हैं, प्रभु आपने मुझे संजीवनी बूटी लेने नहीं भेजा था, आपने तो मुझे मेरी मूर्छा दूर करने के लिए भेजा था। सुमिरी पवन सुत पावन नामू, अपने बस करी राखे रामू। हनुमान जी ने पवित्र नाम का स्मरण करके श्री राम जी को अपने वश में कर रखा था। प्रभु आज मेरा यह भ्रम टूट गया कि मैं ही सबसे बड़ा भक्त राम नाम का जाप करने वाला हूँ। भगवान बोले, कैसे? हनुमान जी बोले, वास्तव में तो भरत जी संत हैं और उन्होंने ही राम नाम जपा है। आपको पता है, जब लक्ष्मण जी को शक्ति लगी तो मैं संजीवनी लेने गया, पर जब मुझे भरत जी ने बाण मारा और मैं गिरा तो भरत जी ने ना तो संजीवनी मंगाई ना वैद्य बुलाया। कितना भरोसा है उन्हें आपके नाम पर। आपको पता है उन्होंने क्या किया? जो मोरे मन बच अरु काया, प्रति राम पद कमल अमाया। तो कपि होई बिगत श्रम सूला, जो मो पर रघुपति अनुकूला। सुनत बचन उठी बैठ कपीसा, कही जय जयंती कोसालधीसा। यदि रघुनाथ जी मुझ पर प्रसन्न हो तो यह वानर थकावट और पीड़ा से रहित हो जाए। यह वचन सुनते ही मैं श्री राम जय राम जय जय श्री राम करता हुआ उठ बैठा। मैं नाम तो लेता हूँ पर भरोसा भरत जी जैसा नहीं किया, वरना मैं संजीवनी लेने क्यों जाता। बस ऐसा ही हम करते हैं। हम नाम तो भगवान का लेते हैं पर भरोसा नहीं करते। बुढ़ापे में बेटा ही सेवा करेगा, बेटे ने नहीं की तो क्या होगा। उस समय हम भूल जाते हैं जिस भगवान का नाम हम जाप कर रहे हैं वे है ना, पर हम भरोसा नहीं करते। बेटा सेवा करे ना करे पर भरोसा हम उस पर ही करते हैं। दूसरी बात, प्रभु बाण लगते ही मैं गिरा, पर्वत नहीं गिरा, क्योंकि पर्वत तो आप उठाए हुए थे और मैं अभिमान कर रहा था कि मैंने उठाया है। मेरा दूसरा अभिमान टूट गया। इसी तरह हम भी यही सोच लेते हैं कि गृहस्थी के बोझ को हमने ही उठा रखा है।
फिर हनुमान जी कहते हैं, और एक बात प्रभु और, आपके तर्कस में भी ऐसा बाण नहीं जैसा बाण भरत जी के पास है। आपने सुबाहु मरीच को बाण से बहुत दूर गिरा दिया। आपका बाण तो आपसे दूर गिरा देता है, पर भरत जी का बाण तो आपके चरणों में ला देता है। मुझे बाण पर बैठाकर आपके पास भेज दिया। भगवान बोले, हनुमान, जब मैंने तारका को मारा और भी राक्षसों को मारा तो वे सब मरकर मुक्त होकर मेरे ही पास तो आए। इस पर हनुमान जी बोले, प्रभु, आपका बाण तो मरने के बाद सबको आपके पास लाता है, पर भरत जी का बाण तो जिंदा ही भगवान के पास ले आता है। भरत जी संत हैं और संत का बाण क्या है? संत का बाण है उसकी वाणी। लेकिन हम क्या करते हैं, हम संतों की वाणी को समझते तो हैं पर सटकते नहीं हैं, और औषधि सटकने पर ही फायदा करती है। हनुमान जी को भरत जी ने पर्वत सहित अपने बाण पर बैठाया तो उस समय हनुमान जी को थोड़ा अभिमान हो गया कि मेरे बोझ से बाण कैसे चलेगा। परंतु जब उन्होंने रामचंद्र जी के प्रभाव पर विचार किया तो वे भरत जी के चरणों की वंदना करते चले गए। सियावर रामचंद्र की जय, जय जय हनुमान की जय। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? हम भी कभी-कभी संतों पर संदेह करते हैं कि ये हमें कैसे भगवान तक पहुंचा देंगे, संत ही तो हैं, हमें सोते से जगाते हैं, जैसे हनुमान जी को जगाया, किंतु उनका मन, वचन, कर्म सब भगवान में लगा है। आप उन पर भरोसा तो करें, आपको आपके बोझ सहित भगवान के चरणों तक पहुंचा देंगे। आने वाले वीडियो में हम और भी ऐसी ही धार्मिक कहानियों के जरिए प्रेरणादायक प्रसंगों की चर्चा करेंगे। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। एक ज़रूरी बात, अब तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करें, कमेंट भी करें। अगर आपको कोई भी क्वेरी इस चैनल से रिलेटेड या हमारे कहानियों से अगर आप प्रेरित हैं तो कमेंट भी करिए। साथ ही डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी के पेज को फॉलो करें। जय श्री कृष्ण।